Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to discuss block diagram of a computer. क्योंकि हम लोग ये यूनिट पढ़ रहे हैं ब्लॉक डायग्राम के ऊपर तो आपके एग्जामिनेशन में इससे भी रिलेटेड एक क्वेश्चन बेसिक पूछा हुआ था draw the block diagram of a computer तो मैंने सोचा इसके ऊपर भी आपको एक वीडियो बनाकर एक्सप्लेन कर दिया जाए। ऐसे तो बेसिकली आप लोगों ने ये चीज़ Computer प्रोग्रामिंग थ्रू में सी में बेसिक स्टार्टिंग यहीं से होता है और उसमें भी ब्लॉक डायग्राम आपको Computer का बनाकर समझाया जाता है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आज आपको ये डिटेल में समझा दूँ थोड़ा सा, ठीक है, कि ब्लॉक डायग्राम एक्चुअली में फंक्शन कैसे करता है। एकदम कंप्लीट ब्लॉक डायग्राम, यानी सिंपली आप जानते हैं कि Computer में क्या होता है, सिंपल हर कोई आजकल देख रहा है, ठीक है, हम लोग आजकल अपने रियल लाइफ में रोज़ Computer देख रहे हैं, लेकिन क्या डिफरेंस है, यानी Computer को देखना बाहर से और उसके इंटरनल आर्किटेक्चर को समझने में क्या डिफरेंस है। ओके, तो आज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। तो सबसे पहले Computer जो होता है उसमें तीन फंक्शन होता है, ठीक है। एक होता है इनपुट का फंक्शन, दूसरा होता है आउटपुट का, और तीसरा होता है प्रोसेसिंग। ओके, Computer के अंदर तीन चीज होता है, इनपुट, आउटपुट और तीसरा क्या होता है सबसे इंपॉर्टेंट, प्रोसेसिंग। तो आपका इनपुट के लिए क्या होता है, Computer के पार्ट में क्या होता है, इनपुट के लिए अलग से फिजिकल डिवाइसेस हम लोग यूज करते हैं, आउटपुट के लिए अलग से यूज करते हैं और प्रोसेसिंग के लिए अलग से यूज करते हैं। क्या ये होता है वो फिजिकल डिवाइस जिसके लिए हम लोग, जिसमें हम, जिसके थ्रू हम लोग इनपुट Computer को प्रोवाइड करते हैं, और कौन सा फिजिकल डिवाइस, कौन कौन सा फिजिकल डिवाइस है जिसके थ्रू हम लोग आउटपुट रिसीव करते हैं, साथ में उसके अंदर जो प्रोसेसिंग होता है उसका क्या नाम होता है। तो बेसिक हम लोग बात करें तो सबसे पहला प्रोसेसिंग की बात करें तो प्रोसेसिंग जहां पे होता है उसका नाम होता है सीपीयू, ठीक है। सीपीयू के बारे में आप लोग बचपन से पढ़ते आए होंगे। सीपीयू का मतलब होता है control processing unit. Okay, control कहीं पे लिखा है तो कहीं पे सेंट्रल processing unit बेसिक लिखा रहता है। ओके, तो ये क्या है, मेनली सेंट्रल processing unit जो कंट्रोल processing unit है, इसमें क्या होता है, इसमें जो इंपॉर्टेंट ऑपरेशन होता है वो तीन तरह का ऑपरेशन होता है। एक यानी तीन पार्ट, इसका मेन पार्ट तीन होता है। एक को कहते हैं एएलयू, ठीक है, जिसका नाम है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, दूसरा है एमयू मेमोरी यूनिट, और तीसरा है कंट्रोल यूनिट सीयू। ओके, इन तीनों के बारे में हम लोग डिटेल से अभी एक स्टडी करेंगे। उससे पहले हम लोग चलते हैं इनपुट और आउटपुट सेक्शन की तरफ। तो देखिए, कभी-कभी आपको वाइवा में बेसिकली पूछा जाता है कि Computer का इनपुट डिवाइस कौन-कौन है और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन है। जैसे आपको एग्जांपल पूछा जाए, जैसे मैं ये पेन टैब अभी यूज़ कर रहा हूँ, ये पेन टैब क्या है, इनपुट डिवाइस है क्या आउटपुट डिवाइस है? तो इनपुट डिवाइस वो होता है जिसके थ्रू हम Computer को बताते हैं कि ये काम करना है। ओके, यानी कोई भी इनपुट जिसके थ्रू Computer को हम प्रोवाइड करते हैं, Computer को हमको बताना होता है, यानी जैसे हमको एक फाइल खोलना है तो हमको माउस यूज़ करना पड़ेगा, माउस से जाकर उस फाइल पे क्लिक करेंगे तो वो फाइल खुल जाएगा। तो हम क्या करें, माउस क्या हो गया, इनपुट डिवाइस हो गया, क्योंकि उससे हम लोग क्या करें, क्लिक करने का काम कर रहे हैं, Computer को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं ये फाइल ओपन करो। ओके, कीबोर्ड क्या है, कीबोर्ड से हम लोग इनपुट दे रहे हैं, कोई भी चीज़ टाइप करना होता है तो हम लोग किससे टाइप करते हैं, कीबोर्ड से टाइप करते हैं। ओके, तो इससे हम लोग क्या करते हैं, Computer को इनपुट प्रोवाइड करते हैं। तो जो भी डिवाइस, जो भी यानी कि आप कह सकते हैं Computer के अंदर लगा हुआ जो भी फिजिकल डिवाइस जिसके थ्रू आप इनपुट Computer को प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई इनपुट दे रहे हैं, वो कहलाता है इनपुट डिवाइस। जैसे एग्जांपल के लिए बोल सकते हैं कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, अभी हम लोग पेन टैब यूज़ कर रहे हैं तो पेन टैब हो गया, ठीक है। आपका स्कैनर, बहुत से लोग बोलते हैं स्कैनर क्या output device, scanner is a input device, क्योंकि जब हम लोग उससे स्कैन कर रहे होते हैं तो Computer को कोई इनपुट प्रोवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर यही बोले प्रिंटर, तो प्रिंटर से क्या होता है, जो भी चीज़ आप स्क्रीन पर देखते हो वो प्रिंटर क्या करता है, उसको प्रिंट करके बाहर निकालता है। तो प्रिंट करके बाहर निकलना यानी कोई चीज़ Computer से बाहर आ रहा है, दैट्स कॉल्ड आउटपुट। यानी जहाँ से हम लोग इनपुट Computer को देते हैं दैट्स कॉल्ड इनपुट। जिस फिजिकल डिवाइस के थ्रू हम लोग इनपुट प्रोवाइड करते हैं वो इनपुट का इनपुट डिवाइस कहलाता है। और जिससे Computer के अंदर का आउटपुट फाइनली बाहर आता है, या तो स्क्रीन के थ्रू बाहर आ जाए, या फिर आपका मॉनिटर के through, monitor monitor screen through हो गया, आपका प्रिंटर के थ्रू वापस बाहर आ जाए, या फिर कोई भी ऐसा आउटपुट डिवाइस जैसे आपका आ, क्या बोलते हैं प्रोजेक्टर, ठीक है, प्रोजेक्टर के थ्रू अगर आउटपुट आप देख रहे हैं, तो जो भी फिजिकल डिवाइस आप लोग आउटपुट ये देखने के लिए यूज़ कर रहे हैं, हम लोग जो आउटपुट देखने के लिए यूज़ करते हैं that's called output device. Okay, input के लिए क्या है, जिससे हम इनपुट Computer को प्रोवाइड करते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल दिया, दो चार दो चार एग्जांपल और भी बहुत सारा एग्जांपल हो सकता है जिससे आप इनपुट डिवाइस का मतलब है सिंपली Computer को इनपुट देना है, चाहे वो किसी फॉर्म में हो। या जैसे सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैंने बताया पेन टैब, ठीक है। पेन टैब के अलावा आपने गए होंगे डिजिटल, अभी डिजिटल पेन जो चल रहा है हर जगह सिग्नेचर करने के लिए, डिजिटल सिग्नेचर करने के लिए आप जाइएगा लाइसेंस बनाने के लिए, तो आपको एक पैड दिया जाता है और उसके ऊपर एक पेन दिया जाता है, लेकिन वो चलेगा नहीं, चलाइएगा कि लिख रहे हैं क्या लिखा नहीं रहा है। एक्चुअली में वो क्या है, डिजिटल पेन है, जिससे आपको कहा गया कि सिग्नेचर कीजिए, जो आप ये आप लिखेंगे वो Computer के स्क्रीन पे जाके लिखा जाएगा। ओके, जैसे अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये भी क्या है, डिजिटल पैड जो है, ये डिजिटल टैब की, सॉरी ये डिजिटल पैड ही है, जिसके थ्रू हम आपको क्या है स्क्रीन पर अभी लिख रहे हैं। तो ये क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। तो जो भी चीज़, जो भी Computer का जो भी पेरिफेरल, एक्चुअली में टेक्निकल वर्ड क्या होता है, पेरिफेरल, ठीक है, उसका पार्ट, तो Computer का जो भी सेक्शन, जो भी फिजिकल डिवाइस उसके साथ अटैच है, ठीक है, जो भी पेरिफेरल उसके साथ अटैच है, और वो उसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं, इनपुट Computer को प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसा माइक्रोफोन, इससे भी हम लोग वॉइस को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो यानी ये क्या है, इनपुट प्रोवाइड कर रहे हैं Computer को, तो ये सारा क्या कहलाता है, इनपुट डिवाइस के अंदर आता है। आउटपुट का मतलब जहाँ से हम लोग आउटपुट, जिस डिवाइस के थ्रू आउटपुट रिसीव करते हैं वो कहलाता है आउटपुट डिवाइस। जैसे प्रिंटर आपका हो गया, जैसे आपका मॉनिटर हो गया, जैसे आपका प्रोजेक्टर हो गया, ठीक है, तो ये सारा किसमें आएगा, आउटपुट के अंदर आएगा। तो वैसा ही यहाँ जब भी आपसे पूछा जाए इनपुट डिवाइस कौन होता है, आउटपुट डिवाइस कौन होता है Computer का, तो पहले सोचिए कि उससे क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, Computer को हम इनपुट प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर उससे आउटपुट ले रहे हैं, जिस हिसाब से वो वर्क कर रहा है उसके अकॉर्डिंग उसका नाम हो जाएगा। ओके, तो ये दोनों तो बेसिक सबको पता होता है, लेकिन मेन पार्ट जो है वो है सीपीयू, जिसको कहते हैं सेंट्रल processing unit या कंट्रोल processing unit कहीं कहीं होता है, लिखा जाता है, लेकिन एक्चुअल में इसका नाम है सेंट्रल processing unit. तो इसमें क्या होता है, इसमें तीन पार्ट होता है, इसमें तीन सेक्शन होता है। एक को कहते हैं अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जो सबसे इंपॉर्टेंट ऊपर का पार्ट है, ठीक है। दूसरा है मेमोरी यूनिट और तीसरा है कंट्रोल यूनिट। तीनों का अलग अलग फंक्शन है। जैसे एएलयू के बारे में बात करें तो एएलयू का फंक्शन क्या होता है, इसका नाम ही है अर्थमेटिक, यानी ये सारे अर्थमेटिक ऑपरेशन को परफॉर्म करेगा।
अर्थमेटिक ऑपरेशन का मतलब क्या हो गया? एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, जो भी हम लोगों को मैथमेटिकल ऑपरेशन करना है तो वो अर्थमेटिक ऑपरेशन को कौन परफॉर्म करेगा? ये एएलयू ही प्रोवाइड करेगा, एएलयू ही परफॉर्म करेगा। तो हम लोगों को जैसे मान लीजिए दो नंबर जोड़ना है, पाँच प्लस छः, तो पाँच प्लस छः क्या होगा? हम लोग इनपुट देंगे कीबोर्ड से पाँच प्लस छः को ऐड करो, तो क्या ये डायरेक्ट Computer में जाता है पाँच प्लस छः ऐड होकर ग्यारह स्क्रीन पे आ जाता है? ये होता है? नहीं होता है। एक्चुअल में क्या होता है, जो भी हम लोग टाइप करते हैं कीबोर्ड से वो आपका डिसिमल नंबर है, वो आपका क्या है? डिसिमल नंबर है। लेकिन Computer को डिसिमल नंबर समझ में नहीं आता है, Computer को कोई भी दूसरा चीज़ नहीं समझ में आता, Computer को सिर्फ एक ही चीज़ समझ में आता है, वो क्या है? बाइनरी। ठीक है, Computer सिर्फ एक ही नंबर सिस्टम को जानता है, वो है बाइनरी, जीरो वन इसी फॉर्म में। तो वो क्या करेगा, पहले इस फाइव को बाइनरी में कन्वर्ट किया जाएगा, तो इसका बाइनरी कितना हो जाएगा? Zero one zero one. Okay, six को फिर बाइनरी में कन्वर्ट किया जाएगा, वो हो जाएगा जीरो जीरो वन जीरो। ठीक है, तो ये दोनों बाइनरी में हो गया। अब इन दोनों का एडिशन होगा, तो अब इन दोनों का एडिशन होने के बाद जो रिजल्ट आएगा इलेवन, वो बाइनरी में होगा। फिर इस बाइनरी को क्या करेंगे, इलेवन जो रिजल्ट आएगा, इलेवन कैसा आएगा, इलेवन आएगा आपका वन, आठ तीन ग्यारह होगा, one zero one one. Okay, तो ये ऐसा आएगा इलेवन, इस फॉर्म में आएगा। तो फिर क्या करेगा Computer, जब आउटपुट में आपको मॉनिटर पर अगर ये दिखाया जाएगा तो आपको तो समझ ही नहीं आएगा ये वन जीरो वन वन क्या है, हम तो पाँच और छः को जोड़ने के लिए कहा तो ये इतना बड़ा चार ठो नंबर कहाँ से आ गया। तो एक्चुअली में ये वन जीरो वन वन क्या है, बाइनरी है किसका, इलेवन का। तो आपको फिर ये क्या होगा, बाइनरी से फिर से डिसिमल में कन्वर्ट होगा, उसके बाद स्क्रीन पे दिखाई देगा ग्यारह, तो हम समझ पाएंगे ओ एक्चुअली में ये इलेवन है, तो इसने सही ऐड किया। तो ये प्रोसेसिंग जो होता है, यानी इस नंबर को जो आपने इनपुट दिया है, इसका प्रोसेसिंग जो अंदर में हुआ वो कहाँ प्रोसेसिंग हुआ, सीपीयू के अंदर हुआ। सीपीयू के किस सेक्शन में होता है, तो एएलयू में ये प्रोसेसिंग होता है, अर्थमेटिक लॉजिक unit में। तो एएलयू का मतलब ये होता है अर्थमेटिक ऑपरेशन करना, लॉजिकल ऑपरेशन करने वाला ये unit. तो देखिए अर्थमेटिक तो आप समझ गए, लॉजिकल ऑपरेशन तो आपको ऑलरेडी मैंने कई बार बता दिया। लॉजिक डायग्राम में पूरा जो ऑपरेशन हम लोग पढ़े हैं, सारा ऑपरेशन क्या कराता है, लॉजिकल ऑपरेशन निकल आता है। यानी जो भी लॉजिक गेट के थ्रू परफॉर्म हो रहा है that's called logical operation. जैसे एंड ऑपरेशन करना है, ठीक है, नैंड ऑपरेशन करना है, ठीक है, एक्सॉर करना है दो, दो नंबर का, नॉर करना है दो नंबर का, इस तरह से अगर कोई भी ऑपरेशन हो रहा है लॉजिकल ऑपरेशन, तो वो भी किसके थ्रू परफॉर्म होगा, वो भी एएलयू के अंदर ही परफॉर्म होगा। तो एएलयू के अंदर दो पोर्शन मिल लिए, अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करना और लॉजिकल ऑपरेशन को परफॉर्म करना। और भी अदर ऑपरेशन को ये प्रोसेस करता है और उसको परफॉर्म करता है according to the desired input. Okay, तो जो हम लोग इनपुट फीड करते हैं उसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पे क्या होता है, प्रोसेसिंग होता है मेनली। मेमोरी unit का काम क्या है, तो मेमोरी unit के अंदर होता है दो तरह का मेमोरी, एक को कहते हैं टेम्पोररी मेमोरी जिसको कहते हैं रैम, और एक को पर, कहते हैं परमानेंट मेमोरी जिसको कहते हैं रोम। रैम क्या होता है, तो सिंपली आपके Computer में देखिएगा तो चार जी बी, आठ जी बी, बत्तीस जी बी तक रैम लगा हो सकता है मैक्सिमम। अभी बत्तीस जी बी मैक्सिमम बड़े बड़े Computer में होता है, ठीक है, सर्वर में, ये छोटा मोटे Computer में नहीं होता, नॉर्मल Computer में होता है चार जी बी रैम तक होता है। ओके, रोम की बात करें तो रोम तो आजकल बहुत आ गया है, वन टी बी, जो हार्ड डिस्क है आपका वन टीबी, ठीक है, टू टीबी तक भी आ गया, वन टीबी ऐसा जनरली आजकल यूज हो रहा है। तो ये रैम और रोम क्या है, ये आपका टेम्पोररी है जिसको कहते हैं वोलेटाइल मेमोरी, और ये क्या आपका परमानेंट है जिसको कहते हैं नॉन वोलेटाइल मेमोरी। ये हार्ड डिस्क क्या होता है, आप एक्सटर्नली निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं। रैम क्या होता है, टेम्पोररी मेमोरी क्यों कहते हैं इसको, परमानेंट मेमोरी क्यों कहते हैं? तो रैम के अंदर जो भी चीज़ डेटा स्टोर होता है वो टेम्पोररी होता है, मतलब जब तक आप Computer ऑन किए हुए हैं तब तक जो भी डेटा प्रोसेस हो रहा है वो रैम के थ्रू प्रोसेस होता है। ओके, और जैसे ही आप Computer ऑफ कर देंगे तो ये सारा जो भी इसके अंदर लिखा हुआ, जो भी आपने काम किया सब डिलीट हो जाएगा, जब तक कि आप रोम में ना सेव करें। तो आप बोलिए सर हम तो काम करते हैं, सेव करके रख देते हैं तो रहता है Computer के अंदर। एक्चुअली में जब आप सेविंग कर रहे होते हो ना, मतलब कोई भी फाइल को सेव करते हैं तो वो फाइल कहाँ सेव होता है, रैम में ना होके बल्कि रोम में सेव होता है। ओके, तो रोम में जो भी चीज़ सेव होता है वो परमानेंट होता है, इसीलिए जब आप दोबारा Computer खोलते हैं तो आपको दिखाई देता है। कभी कभी ऐसा होगा कि काम कर रहे कर रहे अचानक से Computer बंद हो गया, ठीक है, आपने सेव नहीं किया था, मतलब फाइल को आपने सेव नहीं किया था, तो जब दोबारा खोलिएगा तो कोई भी फाइल आपको नहीं मिलेगा, वहाँ पे फाइल क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, क्योंकि वो जो काम हो रहा था वो रैम में हो रहा था पहले, ठीक है, आपने सेव नहीं किया था, रोम में सेव नहीं किया, इसीलिए वो डिलीट हो गया। तो जो चीज़ रोम में सेव हो जाता है वो क्या होता है, परमानेंट हो जाता है, जबकि रैम में जो भी रहता है वो वोलेटाइल रहता है, टेम्पोररी रहता है, जैसे ही लाइट कटता है वो खत्म हो जाता है, मतलब डिलीट हो जाता है। ओके, तो रैम का फुल फॉर्म और रोम का फुल फॉर्म तो बेसिकली आप जानते ही हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी और रीड ओनली मेमोरी। तो ये सारी चीज़ें तो बेसिक है, इसको बताने की जरूरत नहीं थी, लेकिन आपको क्योंकि मुझे ये ब्लॉक डायग्राम को एक्सप्लेन करना है इसलिए मैं चाह रहा था कि आपको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करता चलूँ। ओके, आगे चलता हूँ कंट्रोल यूनिट की तरफ। तो कंट्रोल यूनिट क्या हो गया, तो जब सारा प्रोसेसिंग हो गया कंप्लीट, अरिथमेटिक का ऑपरेशन हो गया, लॉजिकल का ऑपरेशन हो गया, मेमोरी का पार्ट समझ गया, तो कंट्रोल यूनिट क्या करता है, इन सारे को कंट्रोल करना। कंट्रोल यूनिट का मेन काम क्या है कि जितना भी प्रोसेसर के अंदर अदर पेरिफेरल इसके साथ अटैच है, सारे को किसको क्या काम करना है, कौन कब अर्थमेटिक ऑपरेशन करेगा, कौन लॉजिकल ऑपरेशन कौन सा पोर्शन करेगा, कौन सा पोर्शन स्टोर करेगा, कहाँ से कहाँ इनपुट जाएगा, टोटल जो प्रोसेसिंग होता है यानी टोटल काम का डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो कहाँ होता है, कंट्रोल यूनिट के थ्रू ही होता है। तो कंट्रोल यूनिट क्या है, सेंट्रल processing unit का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसके बारे में मैंने डिटेल से इसको भी एक्सप्लेन किया अपने एक वीडियो लेक्चर में, जो कि माइक्रो प्रोसेसर के अंदर आप लोगों को आगे पढ़ना है। माइक्रो प्रोसेसर का जब 8085 का लेक्चर मैंने जो बनाया उसमें लेक्चर नंबर 5 आर्किटेक्चर के ऊपर ही है, आर्किटेक्चर ऑफ 8085, उसमें मैंने इस कंट्रोल यूनिट को काफ़ी डिटेल्स, यानी पूरे इवन पूरे आपके प्रोसेसर को, यानी 8085 क्या है आपका माइक्रो प्रोसेसर है, तो पूरे प्रोसेसर को डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि हर इनपुट यानी हर एक यूनिट जो है वो क्या काम करता है और कैसे प्रोसेस होता है। कोई भी इनपुट जब इनपुट डिवाइस से दिया जाता है तो वो कैसे प्रोसेस होकर आउटपुट तक पहुंचता है, ये सारा स्टेप को उसमें एक्सप्लेन किया गया है। ओके, अगर आपको इसको डिटेल में समझना है और अच्छे से डिटेल में जानना है तो आप लेक्चर नंबर 5 माइक्रो प्रोसेसर का जरूर देखिए, उसमें आपको काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा। और अगर, अगर आपने देख लिया है तो I hope आपको इसको समझने की जरूरत ही नहीं, ये ऐसा ही आपको समझ में आ गया होगा। ओके, तो I hope ये लॉजिक डायग्राम ऑफ Computer जो है बहुत बेसिक सा चीज़ था, जिसको मैंने सोचा कि चलो एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपके लिए हेल्पफुल हो जाए। तो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for watching this, we will meet in the next lecture.